Hello students, welcome back. New question, question number 17, miscellaneous exercise. देखो क्या कह रहा है, सेम क्वेश्चन है, वैसे तो पैटर्न वही है, एक्स वाई की वैल्यू दे देगा आपको, दोनों के डिफरेंशिएट डिवाइड करने हैं और dy by D x निकालना, फिर उससे डबल डिफरेंशिएट कर लेना। ठीक है, ठीक है सर, तो शुरू करें। देखो सबसे पहले कंडीशन है तो मैं इसको डिफरेंशिएट करूंगा विथ रेस्पेक्ट टू टी। करो सर, पहले एक्स के लिए कर लेते हैं। सर एक्स के लिए dx upon dt के रेस्पेक्ट में a as it is, cos t का कितना हो जाएगा सर, माइनस साइन टी हो गया आपके पास ये, और टी का वन हो गया। यहाँ आपको u into we लगाना पड़ेगा, समझ रहे हो? तो कैसे लगाएंगे sir, t as it is किया, साइन टी का किया तो cos t plus sine t as it is, और इसका किया तो वन। थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, a minus sine t plus t cos t plus sine t, sine t से साइन टी कैंसिल आउट हुआ, a t cos t final answer हुआ d x upon d t के लिए। फर्स्ट इक्वेशन आई है। सेकंड पर आ जाओ, फिर से वही डिफरेंशिएट करना है with respect to t। y की वैल्यू क्या गिवन है, ये रही, sine t minus t cos t। ठीक है sir, dy by d t के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, a as it is है, साइन टी का कितना होता है सर, कॉस टी होता है, माइनस यहाँ u into we लगेगा, तो सर u को एज it is रखा, इसका किया तो माइनस साइन टी हुआ, और कॉस टी को एज it is रखा, टी का किया तो वन हुआ। ठीक है sir, dy upon d t, cos t as it is, minus open कर रहा हूँ, माइनस माइनस कितना हो गया, प्लस टी साइन टी, और ये माइनस से मल्टीपल होगा माइनस का कॉस टी, कॉस टी से कॉस टी कैंसिल आउट हो गया। इन शॉर्ट ये बचा आपके पास ए टी साइन टी। समझ में आया क्या? ये आपके सेकंड इक्वेशन है dy by D T के। अब मुझे इन दोनों को डिवाइड करना है, बिल्कुल करना है सर, डिवाइड तो मैं यहीं कर देता हूँ, divide equation second by one. तो सेकंड क्या थी आपके पास, dy by d t d x upon d t, a t sine t a t cos t, कितना हो गया ये कट गया आपके पास, dy by D x क्या बचा आपके पास फाइनली सर, ये हो गया हमारे पास एक सेकेंड tan टी हुआ। ठीक है सर, अब ये तो बहुत आसान है निकालना, क्योंकि पहले वाले मेथड से हमने 5.7 में यही दे रखा था आपके 5.6 के अंदर। अब देखो आगे कलाकारी कितना आया आपके पास, tan टी आया। अब आप याद करो, मुझे इसका डबल डेरिवेटिव कर निकालना है, कैसे निकालेंगे सर? टेन टी का तो सेक स्क्वायर टी होगा, लेकिन टी का यहाँ पे d t upon d x होगा। अब बताओ ये कैसे समझ में नहीं आया? ये थोड़ा अटपटा हो गया, ये थोड़ा सा अटपटा हो गया होगा। अगर ये y होता dy upon d x लिखता मैं यहाँ पे, जब भी इसके रेस्पेक्ट में कर रहे हैं हम dx, मतलब x के रेस्पेक्ट में लिखा है हमने, मेरा ये वैल्यू जो लिखी है ना, ये वैल्यू किसके रेस्पेक्ट में लिखी हुई है? ये लिखी है विथ रेस्पेक्ट टू x लिखी हुई है कायदे से। अगर विथ रेस्पेक्ट टू x लिखा हुआ है और आप इसका अब डबल डेरिवेटिव कर रहे हो, वो भी with respect to x second order derivative, तो आप यहाँ t का वन नहीं कर सकते, आपको dt upon d x लिखना पड़ेगा। अब मुझे ये वैल्यू फाइंड करनी है। अब सर ये वैल्यू कैसे फाइंड करूंगा? तो गिवन कंडीशन पर नजर डालो थोड़ा सा। ये अगर x के रेस्पेक्ट में है और t है, इसका मतलब ऐसी वैल्यू उठाओ जिसमें x और t दोनों हो। ये गिवन के अंदर आपको वैल्यू दे रखी है x equals to a cos t plus t sin t दे रखी है, नहीं दे रखी? बिल्कुल दे रखी है सर। इसको थोड़ा सा उखाड़ो, कैसे उखाड़ोगे? इसका करो आप differentiation dx upon dt, अभी पहले किया था ना आपने cos t का माइनस sin t, या पीछे से उठा लेता हूँ मैं, एक काम करो, एक काम करो, रहने दो, रहने दो, मत करो। dx upon dt मैंने अभी निकाला था पीछे, वहीं से ले लेता हूँ मैं। ये रहा a t cos t, a t cos t। यहाँ तक समझ में आ गया आपको? हाँ सर यहाँ तक आ गया। आगे बढ़ सकते हैं, देखो आगे। अब आप यहाँ देखोगे तो मुझे dx upon dt नहीं चाहिए, मुझे dt upon dx चाहिए, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो रेसिप्रोकल समझ जाओ। मैंने क्या कर दिया यहाँ पे, रेसिप्रोकल कर दिया। तो सर ये तो हो गया dt, ये हो गया dx और ये one upon a t cos t। ओहो कलाकारी, इतनी कलाकारी, बिल्कुल कलाकारी है भाई। अब इसको पुट करो, इसको मैं अपना इक्वेशन मान लेता हूँ थर्ड, ठीक है, equation third put in above, इसमें पुट करो। तो sir d square y by d x square equals to sec square t तो ठीक है, इसकी वैल्यू हो जाएगी one upon a t cos t. Cos को भी ऊपर भेज सकता हूं मैं, कॉस को ऊपर भेज सकता हूँ ना, हाँ सर बिल्कुल भेज सकते हो। Sec cube t upon a t. अब मुझे बताओ इसमें क्या समझ में आया, ये है आपका double derivative d x d square y upon d x square. बताओ आ गया क्या यहाँ पे कोई डाउट है किसी को? कॉस को ऊपर ले गया, वन अपॉन कॉस को सेक बोलता हूँ, या फिर नीचे ले जाओ इसको, तो फिर ये कॉस और कॉस क्यूब हो जाएगा इस तरीके से। क्लियर है? ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 17 कंप्लीटेड। क्लियर है? थोड़ा सा ट्रिक था या लास्ट वाला पॉइंट है ना, ये थोड़ा सा ट्रिकी है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना, मतलब दिमाग से स्किप ना हो। फास्ट फास्ट करने के चक्कर में कई बार बच्चे लास्ट में गलती कर देते हैं, बाकी स्टार्टिंग में सही करते हैं। ऐसा मत करना, पूरा करेक्ट करना, क्योंकि कम से कम 4 मार्क्स के अंदर आता है, 4-5 के अंदर, तो कंप्लीट नंबर मिलने चाहिए आपको यहाँ पे, ठीक है।